कल से एक मार्केट में बात चल रही है कि आरपीएससी की एग्जाम डेट्स पहले से लीक हो जाती हैं। इसके लिए एक O T S pathfinder R S नाम से एक चैनल जिम्मेदार बताया जा रहा था। सर मैंने खुद जाके उस पर चेक किया है, उन्होंने छः जून को ही वैकेंसी आने की डेट प्रेडिक्ट कर दी थी, ठीक है, प्रेडिक्ट। उसके अलावा उन्होंने सोलह जून को प्रीलिम्स की एग्जाम डेट, इवन सोलह जून को उन्होंने मेंस की एग्जाम डेट सत्ताईस और अट्ठाईस जनवरी, जबकि तब तक प्रीलिम्स का आयोजन ही नहीं हुआ था, उन्होंने पहले से ही रिवील कर दी थी। वहाँ पे पंद्रह सौ दो हज़ार लोग जुड़े हुए थे, उनको पहले से पता था कि मेंस एग्जाम है वो सत्ताईस अट्ठाईस जनवरी को होना है, जबकि हम जैसे लोगों की कोई एक्सेस नहीं है, उन लोगों को बीस अक्टूबर को आरपीएससी नोटिफिकेशन से बताता है कि आपका एग्जाम है जो सत्ताईस अट्ठाईस जनवरी को है। तो सर मेरी ये गुजारिश है कि कुछ लोगों को पहले से पता होना ये एक अपने आप में सवाल उठाता है। माननीय संस्था है आरपीएससी, हम ये आप आपसे ये डिमांड करते हैं कि इस तरह से अगर आपका डाटा लीक होने लग गया तो सर हम जैसे जिन लोगों की कोई एक्सेस नहीं है उनके साथ भेदभाव है, तो प्लीज़ RAS MAINS को पोस्टपोन कीजिए और दोबारा से इन चीज़ों पे कार्रवाई करके इन चीज़ों का दोबारा से कुछ समाधान कीजिए।
कल रात को लगभग एक बजे एक न्यूज <clears throat> मिलती है, एक स्क्रीनशॉट मिलता है कि O T S pathfinder जो टेलीग्राम पे ग्रुप है उस पर RAS MAINS 2023 की एग्ज़ाम डेट <clears throat> जो है पहले ही लीक की जा चुकी है सत्ताईस अट्ठाईस जनवरी की। ऐसा देखने पर जब उस O T S pathfinder group का चेक किया गया तो मैंने पाया कि जो डेट उसमें दे रखी है, पहला जो मैसेज उनका लेटेस्ट एक मैसेज था कल का पाँच जनवरी का ही, उसमें था कि exam on time and we will struck, उस पर था कि जैसा कहा था वैसा है। फिर आगे उसको देखा तो छः जून छः जून को उस पर कह रखा है कि RAS की वैकेंसी जल्दी आने वाली है आने वाली है। उसके दस दिन बाद सोलह जून को उस पर RAS की एडवर्टाइजमेंट कब आएगा, प्री एग्जाम की संभावित डेट, लेकिन मेंस एग्जाम की बिल्कुल एग्जैक्ट डेट दे रखी है। साथ ही उसी उस ग्रुप पे आगे और चीज़ देखने पे देखा गया है कि मेंस की 2021 के इंटरव्यू कब होने हैं, कैसे होने हैं, मतलब उसकी की आज शेड्यूल आ रहा है, बिल्कुल उस पर एग्जैक्ट दिया हुआ है। तो सर ये एक गंभीर विषय है कि RAS जैसी एक संस्थानिक एक संवैधानिक संस्था किस तरह से इस तरह की डेट वहाँ से डेटा लीक हो सकता है और ये आगे और बहुत कुछ होने की संभावना को दर्शाती है। आरपीएससी द्वारा हमें कोचिंग, हम जो स्टूडेंट एग्जाम डेट बढ़ाने की मांग कर रहे हैं उनको कोचिंग माफिया कहा जा रहा है, उनको पोस्टपोन गैंग कहा जा रहा है। तो इससे ये लग रहा है कि आरपीएससी कुछ करके बैठी हुई है, कुछ ना कुछ ऐसे जिससे वो एग्जाम डेट आगे बढ़ाने की बात पे लेने के बाद पे वो इस तरह के स्टेटमेंट जारी कर रही है और ब्यूरोक्रेसी के जो अन्य उन लोगों को भी गुमराह करने की कोशिश कर रही है। अभी हाल ही में 2013 की एसओजी ने जांच की है, उसमें 2013 वाली बात निकल के आई है। और एक चीज़ इसमें नोटेबल ये है कि आरपीएससी ने पहली बार ऐसा नहीं है कि डेट बढ़ाने की मांग की जा रही है।
या डेट मतलब डेट इस तरह से हो क्यों रहा है। 2018 में मांग की गई, 2021 में मांग की गई, तो ये एक गंभीर विषय है। आरपीएससी को इसके बारे में ध्यान देना चाहिए। और इस बार डेट बढ़ाने पे आरपीएससी इतना बात कर रही है, जबकि कुछ पहले कुछ कुछ जो एग्जाम हुए हैं, जैसे 2013 के मेंस के एग्जाम 2016 में फरवरी में प्रस्तावित थे, उनकी कुछ समय पहले एडमिट कार्ड जारी करने के बाद डेट को पोस्टपोन कर दिया गया। इसी तरह सेम प्रक्रिया उस समय माननीय ललित पवार जी जो है आरपीएससी के चेयरमैन थे, 2016 RAS mains की परीक्षा जनवरी 2017 में प्रस्तावित थी, एडमिट कार्ड जारी हो चुके थे, उसके बाद भी एक नोटिफिकेशन आता है कि अपरिहार्य कारणों से RAS की परीक्षा मुख्य परीक्षा स्थगित की जाती है और फिर दो महीने बाद वो मार्च में होती है। तो इस बार ही ऐसा क्यों हो रहा है? एक तो इतनी बड़ी परीक्षा लीक हो रही है, पेपर लीक हो रहे हैं, आरपीएससी के मेंबर उन पर जांच चल रही है, उन वो भी बैठे नहीं है, एन एग्जाम एन आचार संहिता लगने से पहले कुछ सदस्यों को वहाँ पे अपॉइंट किया गया है। तो ये कुछ ना कुछ सारी परिस्थितियाँ हैं जिन पर ध्यान गवर्नमेंट को देना चाहिए और स्टूडेंट्स के साथ न्याय करना चाहिए।
RAS mains 2023 की इस प्रस्तावित तारीख को लेकर बहुत सारे विवाद हैं, जिनसे सरकार भी अवगत है, जिनसे अभ्यर्थी तो अवगत हैं ही, और कहीं ना कहीं आरपीएससी भी अवगत है। तो जब सरकार के सामने ये मुद्दा लाया गया, माननीय मुखिया जी, इस सूबे के मुखिया भजनलाल जी शर्मा, उप मुखिया राजकुमारी जी दिया, प्रकाश जी बैरवा, माननीय मंत्री किरोड़ी लाल जी मीणा, उक्त सभी के माध्यम से जब ये मामला लाइमलाइट में लाया गया तो <clears throat> RPSC के द्वारा हमें कोचिंग माफिया की संज्ञा दी गई, जिसे देख के दुख हुआ। और अनेक जिलों में बीकानेर, जैसलमेर, बाड़मेर, लाडनू, झालावाड़, कोटा, जोधपुर में कलेक्ट्रेट में ज्ञापन दिया गया। इस माध्यम से ये चीज़ क्लियर होगी कि हम कोई कोचिंग माफिया नहीं है, हम तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स हैं और हम हमारा हक मांग रहे हैं। हम आपसे आपके घर के कागज़ नहीं मांग रहे हैं, हम आपसे ना आपकी कोई शादी फंक्शन में इनविटेशन कार्ड मांग रहे हैं, हम हमारा हक मांग रहे हैं, जिसे देने में आपको कोई संकोच नहीं होना चाहिए। आपने 2018 में भी 11 महीने दिए थे, 2021 में साढ़े पाँच, साढ़े छः महीने दिए थे, 2023 में 3 महीने देने का कोई तुक नहीं बनता है। और जब सरकार एकदम नई हो तो, तो बिल्कुल तुक नहीं बनता है, है ना। 8 पेज का सिलेबस है, अगर आप सिलेबस को पढ़ने बैठोगे तो भी आपको 7 दिन लगेंगे। तो अब ये सारी चीज़ें देख के मैं एनआईटी हमीरपुर से पास आउट हूँ, तो मेरे को लगता है कि कॉरपोरेट सेक्टर में नौकरी कर लेनी चाहिए थी। ये जो एक सपना देखा था कि प्रशासक बनेंगे, आम जनता की समस्याओं को समाधान करेंगे, जो हमने बचपन से देखते आए हैं, कोई पेंशन के लिए धक्के खा रहा है, कोई कहीं, है ना, किसी का जन्म प्रमाण पत्र नहीं बन रहा है, किसी का मृत्यु प्रमाण पत्र नहीं बन रहा है, उसकी वजह से मुआवजा अटका पड़ा है। तो ये चीज़ें हम इस राम राज्य, राम राज्य में राम की भूमिका निभाएंगे, ये करेंगे, वो करेंगे। अब ऐसा लगता है कि वो सब बाल मन के सपने थे।
क्योंकि बालमन सपनों के सौदागर इस मार्केट में, इस बाजार में वाइट कॉलर सौदागर बहुत बैठे हैं। पिछली रात को जब मैं सोने जा रहा था उससे पहले एक OTS pathfinders करके टेलीग्राम चैनल है, जिसके अभी तो सब्सक्राइबर बहुत ज़्यादा बढ़ गए होंगे। जब मैंने देखा तो तीन हज़ार सब्सक्राइबर थे। उन्होंने भाई साहब सोलह जून को बता दिया कि सत्ताईस और अट्ठाईस जनवरी को मेंस की परीक्षा होने जा रही है। सोलह जून को, सोलह जून दो हज़ार तेईस को उन्होंने बता दिया कि सत्ताईस अट्ठाईस जनवरी दो हज़ार चौबीस को मेंस की परीक्षा होगी। मैं मैथ का विद्यार्थी हूँ, प्रायिकता से बात करूँगा, तथ्य सहित बात करूँगा, जिसकी प्रायिकता नगण्य है, जीरो के बराबर है। और उन्होंने उस प्रायिकता को एक बट्टा एक, पूरी एक सिद्ध कर दिया कि उनका जो जाल है वो हमारे माँ बाप के सपने, हम युवक युवतियों के जो आस हैं, जो समाज हमको देखकर आशान्वित महसूस करता है कि ये लड़के बन जाएंगे तो हम हमारे लड़कों को भी भेजेंगे, उन सब की दलाली आरपीएससी के माध्यम से की जा रही है। माफ़ी चाहूँगा, बहुत भारी वर्ड यूज़ किया है, लेकिन उतना ही भारी प्रहार हमारे सपनों पे आरपीएससी के द्वारा किया जा रहा है। माननीय अध्यक्ष महोदय और सम्मानित बोर्ड और माननीय सचिव, मैं आपसे सीधी दरख्वास्त करता हूँ, अगर आप हमें कोचिंग माफिया की संज्ञा देते हैं जिसका कोई प्रमाण नहीं है, आपके तो प्रमाण मौजूद हैं मार्केट में, अब आप हमें किसकी संज्ञा देंगे? कहीं देशद्रोही तो घोषित नहीं कर देंगे? सोचने वाला विचार है। आपने हमें इस स्थिति में लाके खड़ा कर दिया है कि हमारे पास खोने को कुछ नहीं है, और हमने आपसे सिर्फ तैयारी के लिए एक वाजिब समय मांगा था। ये महाभारत के उस प्रसंग की याद दिलाता है जब दुर्योधन ने अपने अहंकार में पांच गांव देने से मना कर दिया था और महाभारत को जन्म दिया। कहीं आप राजस्थान में उसी महाभारत को तो जन्म नहीं देने जा रहे हैं। कमरों में एसी हीटर के आगे बैठ के देश के प्रदेश के बीस हजार अभ्यर्थियों को कोचिंग माफिया की संज्ञा दे देना, ये क्या वही मूल्य है जो माननीय अध्यक्ष महोदय ने आरपीएस की ट्रेनिंग के दौरान, आरपीएस की पढ़ाई के दौरान सीखे थे, जो धारण किए थे, जिनमें लोक सेवा के प्रति समर्पण है, गैर पक्षधारिता है, नैतिकता है? क्या ये वही मूल्य हैं? अगर नहीं तो इस पर विचार किया जाना चाहिए, और अगर हाँ तो इस प्रदेश को अपने हाल पर छोड़ देना चाहिए, क्योंकि ये राम राज्य के नहीं, ये जंगल राज्य की शुरुआत है।
मेरा किसी भी राजनीतिक विचारधारा से, किसी भी राजनीतिक पार्टी से कोई ताल्लुक नहीं है, परंतु लोकतांत्रिक देश का नागरिक होने के नाते मेरा ये हक है, मेरा ये अधिकार है अनुच्छेद 19 के तहत कि मैं अपनी बात कह सकता हूँ।
अभी जो RAS 2023 की 27-28 जनवरी को जो मेंस परीक्षा प्रस्तावित है, उसके लिए हमारी मांग है कि इस परीक्षा तिथि को आगे किया जाए ताकि हमें जो तीन महीने का समय मिला है इस परीक्षा में, वो इस परीक्षा की तैयारी के लिए अपर्याप्त है और इस तैयारी को हम और अच्छे से सुदृढ़ कर सकें। इस संदर्भ में हमने आ, सरकार से मांग की है कि हमारी जो मांग है उसको मानते हुए इस परीक्षा तिथि को आगे किया जाए। लेकिन आज जब मैं पढ़ रहा था तो आ, मेरे पास एक मैसेज आया और उस मैसेज को जब मैंने देखा कि कुछ लोगों को ये जो परीक्षा तिथि है सत्ताईस अट्ठाईस जनवरी, ये आज से सोल आज से कम से कम पाँच महीने पहले, अर्थात जब वैकेंसी भी डिक्लेयर नहीं हुई थी पूरी तरह से, तब उनको ये पता था कि सत्ताईस अट्ठाईस जनवरी को मेंस का एग्जाम होना है। मतलब उन अभ्यर्थियों को 16 जून को ही ये पता था कि सत्ताईस अट्ठाईस जनवरी को ये पेपर होना है। अर्थात उनके हिसाब से जो तारीख हमें 20 तारीख 20 अक्टूबर को पता लगी है, वो उनको 16 जून को ही पता थी। इस हिसाब से उन अभ्यर्थियों को सात से आठ महीने का समय मेंस की तैयारी के लिए मिला है और ये किसी भी तरह से वैधानिक नहीं है, क्योंकि जो व्यक्ति बहुत अच्छे से तैयारी कर रहा है, जो पूरा एफर्ट डाल रहा है, उसने प्रीलिम्स पास किया है, मेंस की तैयारी की है, वह अब इस फेयर कंपटीशन में भाग नहीं ले पाएगा। अतः मैं सरकार के संज्ञान में लाना चाहता हूँ इस विषय को कि इस विषय को देखें और उस ग्रुप की प्रामाणिकता भी मैंने की है, उस मैसेज की प्रामाणिकता की भी जांच मैंने की है और मेरे पास सभी पुख्ता सबूत हैं उसके संबंध में और इसी संदर्भ में ये मैं वीडियो बना रहा हूँ और आपको प्रेषित कर रहा हूँ।
हमारे द्वारा विगत एक महीने से RAS मुख्य परीक्षा की तिथि को आगे बढ़ाने को लेकर विधायक गणों से लेकर मुख्यमंत्री तक हमारी बात पहुंचाई जा चुकी है, लेकिन किसी ने इस मामले में अभी तक संज्ञान नहीं लिया है। आरपीएससी के द्वारा हम सभी विद्यार्थियों को कोचिंग माफियाओं की संज्ञा दी जा रही है, जबकि आरपीएससी स्वयं कोचिंग माफियाओं का साथ दे रही है। विगत एक दो दिन से एक Telegram channel OTS path finders RS नाम से एक चैनल बना हुआ है, जिसपे विगत 16 जून 2023 को ही एग्ज़ाम एग्ज़ाम की नोटिफिकेशन, प्री का अनुमानित वीक और एग्जैक्ट मेंस की तारीख बता दी जाती है, जो कि सामान्य विद्यार्थियों के साथ में साफ साफ कुठाराघात आरपीएससी के साथ आरपीएससी के द्वारा किया जा रहा है। और इस मामले में सरकार को संज्ञान लेना चाहिए। उनको मतलब एक वर्ग विशेष को लगभग आठ से नौ महीने का टाइम मुख्य परीक्षा के लिए दिया जा रहा है, जबकि सामान्य विद्यार्थियों को 20 अक्टूबर को प्री के रिजल्ट के साथ में पता चलता है कि आपको तीन महीने बाद में मेंस दी जा सकती है, जबकि 25 से 30 विषयों को तीन महीने में पूरा करना कदापि संभव नहीं है। तो हमारे मुख्यमंत्री महोदय, हमारे मुखिया जी से यही विनती है कि हमको तीन महीने का समय अतिरिक्त दिया जाए और उसी के साथ में आरपीएससी की जो वर्तमान कार्यशैली है उसमें सुधार करके और आगामी परीक्षाओं को पारदर्शितापूर्वक कराना सुनिश्चित करे, यही हमारी माननीय मुख्यमंत्री महोदय से विनती है।
आरपीएससी के द्वारा 20 अक्टूबर को RAS मुख्य परीक्षा की तिथि जारी की गई थी, लेकिन कल से एक टेलीग्राम ग्रुप में ये न्यूज़ घूम रही है कि 16 जून को ही एक ग्रुप के अंदर ये न्यूज़ डाल दी गई थी। जब विज्ञप्ति ही जारी नहीं की गई थी तो लोगों को कैसे पता चल गया कि प्री कब होगा, मेंस कब होगा, विज्ञप्ति कब आएगी। और हमें यहाँ तक कि विज्ञप्ति में कितने पद आएंगे वो तक भी नहीं पता था और लोगों को मेंस की तिथि पता थी। तो ये सरासर गलत है। आरपीएससी पे एक बड़ा सवाल उठता है कि इतनी जल्दी परीक्षा तारीख कैसे पता लग जाती है लोगों को।
कल शाम को जब मैं पढ़ रहा था तो मेरे पास एक पोस्ट आई जिसमें बताया गया था कि RAS mains 2030 को जो परीक्षा होने वाली है, जो 27 और 28 जनवरी को प्रस्तावित है, उसकी जानकारी 16 जून के आसपास एक O T S path finder नाम के ग्रुप में शेयर कर दी गई थी। तो मैंने खुद जाके उस ग्रुप में ये चेक किया कि ये जो चीज़ें शेयर की जा रही हैं वो वास्तव में सही है या गलत। तो जब मैंने चेक किया तो उसमें मैंने देखा कि सबसे पहले 6 जून को उस ग्रुप ने ये शेयर किया था कि RAS की वैकेंसी आने वाली है। उसके ठीक 10 दिन बाद उन्होंने 16 जून को RAS का नोटिफिकेशन कब आएगा, उसकी प्रीलिम की परीक्षा कब होगी और उसकी मेंस की परीक्षा की जो एग्जैक्ट तिथियां हैं 27 और 28 जनवरी, ये भी उसमें मेंशन कर रखा था। तो ये एक गंभीर विषय है कि इस तरीके की जानकारियाँ जो RPSC जैसी संवैधानिक संस्था है उससे ये बाहर कैसे लीक हुई। और सबसे बड़ी बात है कि इस तरीके की जानकारियाँ लीक हुई और जिन लोगों को ये जानकारी पता था तो उन लोगों ने इस चीज़ का क्या बेनिफिट लिया। उन लोगों को RAS mains की तैयारी के लिए लगभग 9 महीने मिले और हम जो छात्र हैं जो आंदोलन कर रहे हैं कि हमारी जो RAS mains की तिथि को 2 से 3 महीने और बढ़ाया जाए क्योंकि हमें तैयारी के लिए पर्याप्त समय नहीं मिला, तो इस चीज़ की सुनवाई नहीं हो रही है। तो कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि जिन बच्चों को ये तिथि पहले से पता था उन लोगों को कुछ ना कुछ इसका फ़ायदा ज़रूर मिलेगा और ये कुछ ना कुछ मतलब ये जो तिथियों का लीक होना है कहीं ना कहीं एक संदेह के दायरे में, तो इसको सर, सरकार को भी ध्यान देना चाहिए।
कल अचानक से रात को हमें पता चलता है कि ओ टी एस पाथफाइंडर नामक एक ग्रुप में 16 जून 2023 को RAS mains की विज्ञप्ति के बारे में जानकारी प्रदान की गई थी। जिस समय हमें विज्ञप्ति के बारे में तक नहीं पता था, उस समय उस ग्रुप के लोगों को आरएस प्री की डेट और RAS MAINS की एग्जैक्ट 27 और 28 जनवरी की तारीख उन्हें पता थी। तो इस हिसाब से तो आरपीएससी ने ये जो एग्ज़ाम डेट वगैरह है लीक करके या फिर उन्हें बेच दी गई है और हमें तो वैसे ही उन लोगों से पीछे कर दिया गया है। तो हमारा भाजपा सरकार से यह निवेदन है कि आपकी हैश, आपकी टैगलाइन हुआ करती थी कि नहीं सहेगा राजस्थान, तो कब तक सहना पड़ेगा हम लोगों को? जिस समय हम लोगों को जानकारी तक नहीं थी कि आरपीएससी की वैकेंसी कब आएगी, तब उन लोगों को एग्ज़ाम डेट के बारे में पता चल चुका था। प्री की ही नहीं, उन्हें 27-28 जनवरी को कंडक्ट होने वाली RAS MAINS की एग्ज़ाम के बारे में उन्हें पता चल चुका था। हम तो उनसे आठ महीना पीछे हो गए, हमें तो रेस में एंट्री करने से पहले ही आपने आउट कर दिया है। तो ऐसा बीजेपी में ऐसा कोई नेता नहीं है क्या जो आरपीएससी से इस ऐसे सवालों के बारे में जानकारी ले सके? जब हम पिछले एक महीने से आंदोलन है, आंदोलन कर रहे हैं आरएस पोस्टपोन के लिए, हम संवैधानिक तरीके से हमारी मांग रख रहे हैं, तो आप लोगों ने हमें पोस्टपोन माफिया कह दिया, आप लोगों ने हमें कोचिंग माफिया कह दिया। तो आरपीएससी ने यह किसी पर्टिकुलर लोगों को ये ये जो इन्फॉर्मेशन थी ये लीक की है। तो क्या इसके बारे में कौन अश्योर करेगा कि इन्होंने पेपर लीक नहीं किए होंगे? कौन बताएगा कि इन्होंने पेपर नहीं बेचे होंगे? हम, मेरा इतना सा निवेदन है कि भाजपा सरकार संवेदनशील सरकार है तो अपनी संवेदनशीलता दिखाए। आपने एसआईटी गठित कर दी है, हमने एसआईटी को कल रात से मैसेज पे मैसेज कर रहे हैं, अभी तक कहीं से किसी का कोई रिस्पॉन्स नहीं है।